स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को मेरे तरफ से नमस्कार। आप सभी को हमारे prerana tv Channel के तरफ से भी दीदी नमस्कार। अगर दीदी अभी तक आपने हमारे prerana tv Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आप सभी को DNRLM से जुड़ी उसके साथ साथ केंद्र सरकार के द्वारा जो भी योजना चलाई जाएगी सबसे पहले दीदी आप सभी को अवगत कर दिया जाएगा। तो प्लीज़ हमारे prerana tv Channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर दीदी आप पहले से ही DNRLM में जुड़ी हैं तो आपसे निवेदन है कि पंचसूत्र का पालन करना बिल्कुल ना भूलें। साप्ताहिक बैठक, साप्ताहिक बचत, आंतरिक उधार, समय से ऋण वापसी, लेखा जोखा, इन पांच सूत्रों का करें दीदी पालन और अपने समूह को रखें सक्रिय, क्योंकि सक्रिय समूह को ही योजनाओं का लाभ दिया जाता है और वरीयता भी मिलती है। तो चलिए दीदी ज़्यादा ना बात करते हुए मेन टॉपिक की तरफ आते हैं, जैसा कि आपने हमारे थंबनेल में देखा है। आज दीदी हम आपको बताने जा रहे हैं खंडवा में दिखा ग्रामीण महिलाओं का नया रूप, जानिए क्या है ऐसा खास। बोरगांव बुजुर्ग ग्रामीण क्षेत्रों में गठित स्वयं सहायता समूह की महिलाएँ अब एक अलग रूप में नजर आ रही हैं और इसका सबसे बड़ा उदाहरण ग्राम बोरगांव बुजुर्ग में देखने को मिला है। यहाँ आजीविका मिशन अंतर्गत संचालित साई राम महिला आजीविका संकुल स्तरीय संगठन बोरगांव बुजुर्ग की अध्यक्ष छाया मोरे द्वारा sub mission on agriculture mechanisation योजना अंतर्गत कृषि क्षेत्र में बढ़ावा देने के लिए फार्म मशीनरी कृषि यंत्र का संचालन किया जा रहा है। उन्होंने बताया कि इस कार्य से स्वयं सहायता समूह सदस्य को प्रति दिवस छह सौ पचास रुपये की आमदनी हो रही है। छाया मोरे ने बताया कि कार्य के दौरान समूह के ही परिवार से एक चालक भी रखा है, जिससे उसे रोजगार मुहैया किया गया है। बता दें कि संकुल स्तरीय संगठन ने ट्रैक्टर और स्ट्रा रीपर का उपयोग अपनी आय बढ़ाने के लिए किया है। अध्यक्ष छाया मोरे द्वारा किसानों के खेतों में गेहूँ कटाई के बाद नरवाई को भाड़े पर स्ट्रा रीपर के माध्यम से भूसा बनाकर प्रदान किया जा रहा है। अध्यक्ष छाया मोरे ने बताया कि अधिकांश किसान मजदूर नहीं मिलने से हार्वेस्टर के माध्यम से गेहूं कटाई कराते हैं, जिसके द्वारा मवेशियों के लिए भूसा नहीं मिल पाता है। दूसरी ओर किसान नरवाई को जला देते हैं, जिससे कि ज़मीन में विभिन्न प्रकार के जीव आग में जलकर मर जाते हैं और इस कारण कृषि भूमि में उत्पादन क्षमता कम हो जाती है। उन्होंने बताया कि हमारे द्वारा स्ट्रा रीपर के माध्यम से किसानों को जागरूक कर नरवाई को भूसे में तब्दील कर निकाला जा रहा है। ये भूसा जहां एक ओर मवेशियों को खाने के काम आ रहा है, वहीं दूसरी ओर किसान नरवाई नहीं जला रहे हैं तो भूमि की उत्पादन क्षमता भी बन रही है। इसी कार्य से, जी हाँ दीदी, इसी कार्य से स्वयं सहायता समूह सदस्य को प्रति दिवस छः सौ पचास रुपये की आमदनी हो रही है। तो चलिए दीदी, आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलें। हमारे prerana tv Channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद। जय आजीविका।